श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? 4 जून को शनिवार के दिन पंचमी तिथि पर आपको केवल एक उपाय करना है, जिससे आपके जीवन में आ रही लक्ष्मी संबंधित जो भी परेशानियां हैं वो सब दूर हो जाएगी। बहुत ही आसान सा उपाय है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास कर रहा हूं। अगर पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में हमेशा की तरह श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखें। देखिए, पंचमी तिथि पर ध्रुव योग भी है, इसीलिए इसका महत्व और बढ़ जाता है। देखिए, आपको क्या करना है, एक तांबे के पात्र के अंदर आपको जल भरना है। सुबह से लेकर के शाम तक ये उपाय आप कर सकते हैं। जब भी आपको करना है, रात्रि में भी आप ये उपाय कर सकते हैं। देखिए, आपको करना क्या है, एक तांबे के पात्र के अंदर जल भरना है, ठीक है। और आपको साबुत चावल के 9 दाने, अक्षत के 9 दाने आपको लेना है और साथ में आपको एक पीपल का पत्ता लेना है। देखिए, पीपल का जो पत्ता है आज के दिन शनिवार के दिन आप तोड़ सकते हैं। पीपल को आज के दिन आप स्पर्श भी कर सकते हैं, क्योंकि इसमें माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु का वास होता है, तो आज के दिन आप छू सकते हैं, ठीक है। आपको एक पीपल का पत्ता ले लेना है। यदि पीपल के पेड़ के आसपास कोई पत्ता घिरा हुआ पड़ा है तो उसे भी आप ले सकते हैं, थोड़ा सा शुद्ध करके आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही आसान सा उपाय है, बड़े ही ध्यान से सुनना। लक्ष्मी वृद्धि का ये उपाय है, वो भी अष्ट लक्ष्मी की प्राप्ति के लिए। देखिए, पीपल के पेड़ को सबसे पहले प्रणाम करें और उसके बाद आप एक पत्ता लेकर के आ जाएं, ठीक है। अब आपको शिव मंदिर में जाना है, जहां पर भी शिवलिंग हो, और वहां पर ये आपको उपाय करना है। सबसे पहले आपको पीपल का पत्ता, देखिए किस प्रकार से इस वीडियो के अंदर किस प्रकार से रखा है, इस प्रकार से आपको ये पीपल का पत्ता रखना है। डंडी ऊपर होनी चाहिए, इस प्रकार से आपको ये पीपल का पत्ता रखना है, ठीक है। चिकनी वाली जो साइड है वो महादेव को स्पर्श होनी चाहिए, शिवलिंग पर स्पर्श होनी चाहिए। अब आप 9 साबुत चावल के दाने लेकर के गए हैं, उसमें से एक साबुत चावल का जो दाना है वो आपको जल के पात्र के अंदर डाल देना है और उसके बाद जो 8 चावल के दाने पड़े हैं वो आपको ऐसे ही रखे रहने देना है, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, जो जल का पात्र है वो आपको पीपल के पत्ते के ऊपर डालना है। आपको पीपलेश्वर महादेव का नाम स्मरण करते हुए आपको ये जो जल है ये अर्पित कर देना है। आ गई आपको बात समझ में। और आपकी जो भी धन संबंधित परेशानियां हैं वो दूर हो, ऐसी आपको प्रार्थना करनी है पीपलेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए। अब आपके पास 8 चावल के दाने हैं। ये 8 चावल के दाने यानी कि आपके जीवन में अष्ट लक्ष्मी की प्राप्ति हो, विजय लक्ष्मी, ऐश्वर्य लक्ष्मी, कीर्ति लक्ष्मी, सौभाग्य लक्ष्मी, ऐसी अष्ट लक्ष्मियों की प्राप्ति आपको हो। इसीलिए आपको जो 8 चावल के दाने हैं, साबुत चावल के दाने, वो महादेव के शिवलिंग पर आपको रखना है। लेकिन आपने जहां पर पीपल का पत्ता रखा है ना आपका, उसके ऊपर ये चावल के दाने आपको रख करके आ जाना है और आपकी जो भी धन संबंधित परेशानियां हैं वो दूर करने की महादेव से आपको प्रार्थना करनी है।
शनिवार के दिन शिवलिंग के ऊपर पीपल का पत्ता और पंचमी तिथि पर अक्षत के दाने से आपके जीवन में आ रही आर्थिक समस्या भी दूर होगी और आपको धन का लाभ भी होगा। तो बहुत ही अचूक उपाय है। वहीं पर बैठ करके श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ओम नमः शिवाय का आप ज़्यादा से ज़्यादा जाप करें। देखिए, ये जो उपाय है आप सुबह से लेकर के रात्रि में कभी भी कर सकते हैं, लेकिन अगर पीपल का पत्ता आप तोड़ रहे हैं तो आपको सूर्यास्त के पहले तोड़ लेना है। विशेषकर इस बात का ध्यान रखना। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती बिल्कुल भी मत करना। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।